नमस्कार, आदाब, आप सभी का स्वागत है NewsClick में। Daily Round-up पर हम आपको बताते हैं देश और विदेश की अन्य खबरों के बारे में। आज के एपिसोड पर हम आपको दिखाएंगे हमारी कुछ ग्राउंड रिपोर्ट्स। एक विशेष रूप से चर्चा हम करेंगे IT raids पर। इलेक्शन से पहले पूरे देश में विपक्षी नेताओं पर IT raids हो रहे हैं, उस पर election commission का क्या रिस्पॉन्स है और साइलेंस किस तरह का मेंटेन किया हुआ है BJP गवर्नमेंट ने, इस पर एक विशेष रूप से चर्चा करेंगे। हमारे अंतर्राष्ट्रीय सेगमेंट में हम आपको दिखाएंगे ईरान की एक बड़ी खबर। पर सबसे पहले हम आपको लेकर चलते हैं उत्तर प्रदेश में, जहां पर Bhasha Singh ने हमारे लिए की है एक ग्राउंड रिपोर्ट। किस तरह से वहां के किसान और आम लोगों का गुस्सा BJP के प्रति बढ़ता जा रहा है और इसी के चलते BJP को अब किस तरह से नाच गान और डीजे का यूज करना पड़ रहा है अपनी इलेक्शन रैलीज में लोगों को बुलाने के लिए और वोटर्स को रिझाने के लिए। देखिए इस ग्राउंड रिपोर्ट को।
NewsClick में आपका स्वागत है। जनता की नब्ज, पल्स ऑफ इंडिया टटोलने के लिए हम पहुंचे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बागपत शामली जिले में। यहाँ पर लंबे समय से भाजपा ने सांप्रदायिक ध्रुवीकरण, नफरत की राजनीति को फैला रखा है, उसी पर वो लगातार अपनी राजनीति कर रही है। चुनाव के इस मौसम में अलग-अलग ढंग से ध्रुवीकरण हो रहा है, किसानों तक बातें पहुंचाई जा रही हैं, युवाओं को संबोधित किया जा रहा है। लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ मामला एक तरफा है, यहाँ महागठबंधन भी मजबूत है। ये पूरी पट्टी किसान आंदोलन की रही है, गन्ना किसानों का लंबा सशक्त आंदोलन यहाँ चला है। पिछले दिनों दिल्ली में जो लॉन्ग मार्च किसानों ने किया था, उसमें भी बागपत के गन्ना किसानों ने बड़ी संख्या में शिरकत की थी। किसानों का ये जो गुस्सा उबल रहा है, इसे डाइवर्ट करने के लिए, इसे बरगलाने के लिए भाजपा ने एक बहुत ही स्तरहीन प्रचार शुरू किया है। डीजे पर भाड़े के डांसरों को लेकर अंध राष्ट्रवाद फैलाया जा रहा है, पूरा का पूरा मर्दवादी डिस्कोर्स पैदा किया जा रहा है। लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र modi का जो बयान है वह बीच में चलता है, फिर ठुमके लगते हैं और देसी ठुमकों के जरिए युवाओं को अपनी ओर आकर्षित करने पर उतर आई है भाजपा। क्या डर गई है भाजपा? भाजपा को क्या लग रहा है कि किसानों का यह आक्रोश, महागठबंधन उसकी ज़मीन खींच रहा है? शायद ऐसा ही है।
पूरे विश्व में होगा भारत का गुणगान। modi को योगी मिल गए, modi को योगी मिल गए, modi को योगी मिल गए, modi को
सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूँगा।
पाँच साल से तो कुछ करा नहीं, अब अब ड्रामा कर रहे हैं जी। पाँच साल की योजना तो पाड़ दी ऐसे ही, और अब अब जगह जगह काम दिखा रहे हैं, ये कर रहे हैं।
आपको लग
हमारे हमारे यहाँ तो बहुत परेशानी है जी। गन्ने को लेके भी, गन्ना गन्ने का पेमेंट कई महीने हो लिया आ नहीं रहा। अब उन्होंने कहा कि अब सत्तर परसेंट गन्ने का भुगतान करेंगे। अब इलेक्शन के चार दिन रह रहे हैं, ड्रामा कर रहे हैं जी बस।
सौ परसेंट। ये तो आदमी जितने आदमी है उतनी बात करेंगे। ये तो मिली जुली सरकार तो मुश्किल है होनी भी एक परसेंट भी।
हिसाब चुक रखे।
यहाँ हमारे यहाँ में ज़्यादा मजबूत नहीं, हमारे यहाँ तो ज़्यादा वोट BJP की है।
यहाँ तो जयंत की वोट दे रहे हैं। सतपाल ने कुछ भी नहीं करा, घोषणा घोषणा करे और करके रहा। के modi कर रहा किसानों के लिए? कुछ भी नहीं कर रहा। ये तो गिने चुने बिकवा है गांव में जो modi की बात कर रहे और क्या है।
दो करोड़ नौकरियों की बात थी, कितनी नौकरियां यहाँ नौजवानों को मिली हैं?
यहाँ तो सारे ठाली घूम रहे
अब एक बार बताओ, हम भी हम ठाली घूम रहे, यो ठाली घूम रहा, और चार इस गाड़ी पे जाओगे, बताओ पढ़े लिखे जो।
तीन सौ रुपये।
modi जी ने कहा कि पकौड़े बेच के भी तो घर चल सकता है।
अब एक बार बताओ, पकोड़े हर आदमी थोड़ी ना बेचेगा, कोई आदमी किस हिसाब का, कोई किस हिसाब का
सभी पकौड़े बेचेंगे तो खाऊगा कौन है?
है। अब अब मान लो सभी पकोड़े लगा लगे तो एक के खाओगा, सारों के थोड़ी नहीं खाओगा कोई आदमी, एक के तो खराब ही जाओगे।
अब हम आपको लेकर चलते हैं हमारी विशेष खबर पर। तो जैसा कि देख रहे हैं कि चुनावी माहौल बहुत ही गहमा गहमी में उलझा हुआ है। IT raids की रिपोर्ट्स आ रही हैं पूरे देश भर से। सबसे पहले कि ज़्यादातर जो विपक्षी नेता हैं और उनके सपोर्टर्स हैं उन पर IT raids की खबरें आ रही हैं। mayawati, एच डी kumaraswamy और kamalnath और उनके सपोर्टर्स से लेकर अब के Hyderabad में भी कुछ पैसे जो हैं वो सीज किए गए हैं। इस पर election commission की क्या प्रतिक्रिया रही और किस तरह से सरकार का इस पर क्या रिस्पॉन्स रहा, इन्हीं सब सवालों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं Prabir Purkayastha, जो कि NewsClick से हैं। प्रबीर, आ, सबसे पहले ये सवाल पूछना चाहूंगी कि हमारे दर्शकों के लिए समझाएं कि ये रेड्स आखिर जो इस बहुत ही चुनावी एक संवेदनशील समय पर यहाँ पर आए हैं, उसका किस तरह से रिस्पॉन्स रहा है, election commission ने उस पर क्या बोला है?
election commission ने इस बात का जिक्र किया है कि एक न्यूट्रलिटी सरकारी जो मशीनरी है उसकी होनी चाहिए, और ये क्योंकि चुनाव के एकदम चंद दिन पहले ही इस बड़े पैमाने पे रेड्स हो रहे हैं, इसीलिए इस न्यूट्रलिटी है या नहीं है वो उसके बारे में उन्होंने प्रश्न चिन्ह खड़े किए। उन्होंने ये भी बोला है कि ऐसे रेड्स का पहले इत्तला election commission को दी जाए। आपने जो कहा चुनाव के करीब तीन चार दिन पहले अगर जो मुख्य नेताओं स्टेट्स में उनके खिलाफ अगर रेड्स होता है तो संदेह तो हो ही सकता है कि जैसे kamalnath है, रईस आदमी है, इंडस्ट्री चलाते हैं और भी सारे कारोबार करते हैं, हो सकता है और गलत काम करते हो हो सकता है। पर ये क्या पाँच साल में चुनाव के तीन दिन पहले ही ये सब CBDT central board of taxes का भी इसके बारे में खबर खबर मिली, हुआ क्या? तो ये तीन चार दिन पहले, पाँच दिन पहले बड़े पैमाने पर रेड्स शक तो खड़ा करता है। kamalnath के पचास लोकेशंस में रेड्स हो रहे हैं, इस हुए हैं और दूसरे नेताओं के वहाँ भी रेड्स हुए हैं। आपने Hyderabad को जिक्र किया, वो कुछ अलग घटना है। वहाँ पर जो हुआ है BJP के दफ्तर में कुछ रेड हुआ जिस पे आठ करोड़ रुपया मिला। तो ये सवाल आती है कि एक राजनीतिक दल के पास आठ करोड़ खुचरा रुपए जिसे कहते हैं, कि लूज चेंज की तरह आठ करोड़ रुपए अगर है तो क्यों है? क्योंकि अभी तो कारोबार जो करता है वो उसको ही मालूम कि ज़्यादा कैश में नहीं करना चाहिए, नहीं तो टैक्स वैक्स लोग पकड़ लेते हैं। तो आठ करोड़ एक पॉलिटिकल पार्टी के दफ्तर में कैसे मिला और क्या इसका अकाउंट्स में जाएगा, अकाउंट्स में नहीं जाएगा, ये सवाल खड़ा होता है। पर मुख्य चीज़ जो है सीबीडीटी के जवाब से है, जो उन्होंने कहा है कि हमें तो रेड तभी हम करते हैं जब हमें कुछ खबर मिलती है, खबर के प्रति हम न्यूट्रल है, पर यह जिक्र नहीं किया, ये इसका जवाब नहीं दिया कि election commission को हम इत्तला करेंगे इन रेड्स करने के पहले, जो एक पहलू election commission की चिट्ठी सीबीडीटी के प्रति थी।
जहाँ पर आ, हमने चर्चा की है election commission की, election commission के बारे में एक और बड़ी खबर हम आपको बताना चाहेंगे। 60 से अधिक सिविल सर्वेंट्स ने प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद को एक पत्र लिखा है जो कि आज पब्लिक में शेयर किया गया। उस पत्र में election commission की निष्पक्षता पर काफ़ी सीरियस सवाल जो हैं उन सिविल सर्वेंट्स ने उठाए हैं और ये लेटर जैसा कि चुनाव के फर्स्ट फेज जो कि अब दो दिन में है उस पर उसके पहले ये लेटर आया है। तो प्रबीर, इस लेटर का क्या महत्व है और किस तरह का एक मैसेज जो है वो आ, सवाल जो उठे हैं election commission पे, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं?
ये तो पहली बात है कि भूतपूर्व जो आईएएस ऑफिसर्स या दुख ऑफिसर का के, के ऑफिसर्स थे, सरकारी ऑफिसर्स जो थे, पर रिटायर्ड हैं, ये नहीं कि वर्तमान सर्विंग ऑफिसर्स से सवाल उठाए, वो तो कर भी नहीं सकते।
जी।
तो कोविंद को चिट्ठी उन्होंने लिखा है एक हिसाब से अपने नाराज़गी जाहिर करने के लिए कि election commission की जो भूमिका होनी चाहिए थी वो उनको लगता है देखने को नहीं मिल रहा है। वो नौ पॉइंट्स उन्होंने पॉइंट दिए हैं जिसमें उनको लगता है निष्पक्षता election commission ने पारित नहीं की। तो दो तो बहुत पब्लिक है ही इसमें कि एक जो जब सैटेलाइट की घोषणा की थी, सैटेलाइट तो क्या कहते हैं, शिकार करने की, तब उस सैटेलाइट शिकार की कहानी जो है प्राइम मिनिस्टर को नहीं बल्कि डिपार्टमेंट को करनी चाहिए थी। इस चुनावी माहौल में चुनाव जब घोषणा कर दी जाती है तब ऐसा नहीं करने की रिवाज है। election commission ने गलत सेक्शन बताया, जो सेक्शन में ये कहा जाए कहा गया है, उदाहरण भी दी गई है रेल मंत्री के एक बार, वो उस सेक्शन की उसने जिक्र नहीं किया। बायोपिक की बात हो रही है, बायोपिक ज़रूर इलेक्शन कैंपेन में मदद करेगा, बायोपिक नहीं रोकी गई है। और एक सीरियल नुमा नेटफ्लिक्स जैसा इंटरनेट पे चलाया जा रहा है। namotv जो पहले न्यूज़ चैनल बताया गया था, बाद में कहा कि एडिशनल सर्विस के रूप में मुफ्त आ रहा है, जिसको आप कैंसिल भी नहीं कर सकते आपके चैनल्स में से। तो ये जितने सवाल उन्होंने किया है, ये ज़रूर प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है election commission की निष्पक्षता पर। और क्योंकि इन्होंने अभी सीबीडीटी को चिट्ठी दी है, देखनी पड़ेगी सीबीडीटी उसकी जो जवाब नहीं दे रहे हैं कि वो इतना करेंगे ऐसे कोई रेट्स के पहले election commission को, election commission इसके इस पे क्या रुख अख्तियार करता है ये देखना पड़ेगा। ये भी एक टेस्ट होगा election commission कितना निष्पक्ष है या नहीं है। पर यह ज़रूर है जो नौ पॉइंट्स उन्होंने बताए हैं, इसको देखते हुए election commission इस बार ये हम कह सकते हैं कि अपना इज्जत जो है पूरी तरह से रख पा रहा है या नहीं, ये ज़रूर आम जनता के बीच में भी सवाल होगा।
इसी सवाल के साथ शुक्रिया प्रबीर। अब हम अपने दर्शकों को लेके जाना चाहते हैं हमारी दूसरी बहुत ही महत्वपूर्ण ग्राउंड रिपोर्ट पर। हमारे संवाददाता तारिक अनवर आपको लेकर चलेंगे अब Muzaffarnagar में, जहां पर सांप्रदायिक हिंसा के बाद आज की वहां की जमीनी हकीकत क्या है, लोग किस तरह के महत्वाकांक्षाएं रखते हैं नई सरकार से। आइए देखिए हमारी दूसरी ग्राउंड रिपोर्ट।
पहले इलेक्शन में झगड़ा होया था गांव कुटबे में ही।
जी। जी। जी।
यहाँ मुसलमान थे, वे सब चले गए थे यहाँ से।
हाँ। कि, कि, किस सन की बात है ये?
यो इलेक्शन दो हज़ार की है, सितंबर की है, तेरह की, तेरह की जो हाँ जी, वो झगड़ा हो गया था यहाँ से, वो उसकी हाँ वही तो है दंगा, यहीं तो शुरू हुआ था वो, यहीं तो शुरू हुआ था जी।
2000 सितंबर की। क्यों क्यों चले गए थे? क्या ये आप Muzaffarnagar दंगे की बात कर रहे हैं? अच्छा, यहीं से शुरू हुआ था?
हाँ हाँ जी,
अच्छा, हाँ।
हाँ तो कवाल तो पर हुआ था यहाँ।
मतलब हम ये कह सकते हैं मोटा मोटा कि उस दंगे की आग आपके गांव तक भड़की थी।
हाँ हाँ जी, सब तो पहले ही भड़की।
क्या हुआ था उस दंगे में?
2013 में एक दो बच्चों के बीच में हुआ था, उसमें वो दंगा जातिवाद पर चलेगा, चुनाव का माहौल था, उसमें हवा दे दी गई, दंगा इतना बढ़ गया कि गांवों तक पहुंच गया।
केवल दो दिन का दंगा था, दो दिन से ज़्यादा का दंगा भी नहीं था ये। आठ तारीख में शुरू हुआ, नौ तारीख में ख़त्म हो गया। केवल दो धक्का था, इकसठ लोग इसमें मारे गए थे।
दंगे हुए ये दंगों में पूरा गांव परेशान रहा, यहाँ कोई पता लेने नहीं आया, कोई भी।
करीबन एक महीने पहले दंगा चालू हो गया था शुरू हमारे यहाँ भी हमने तो लोगों के पास जा जाकर अपने को समझाया बहुत, मैं कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से कहीं जाना नहीं है। आखिरी में दो मतलब आठ तारीख में इतना दंगा बढ़ा हमारे पास के Kutba गाँव में आठ आदमी मरे। यहाँ के लोग भी ज़्यादा डर गए। हमने उन सबको लोगों को इकट्ठा किया, समझा बहुत, पर नहीं मानने, बच्चे ज़्यादा डरे थे। उनको वहाँ बसी पड़े गाँव यहाँ नज़दीक हमारे, वहाँ छोड़ गए।
हाँ, मेल मोहब्बत रहता जी खूब। आवाजाही में ईद पर भी जाते हम तेने के बेचारे बुलाने आया करते, हम भी जाया करते, खाना खा के आया करते। हमारे पास भी होली दिवाली पे आवत है जी।
इस ग्राउंड रिपोर्ट से साबित हो गया कि लोगों की किस तरह की महत्वाकांक्षाएं हैं, किस तरह की उम्मीदें हैं। दो दिन में चुनाव का फर्स्ट फेज जो है वो शुरू होने वाला है और उत्तर प्रदेश इस चुनाव में, जैसे कि बाकी भी चुनाव में, एक बहुत ही डिसाइसिव रोल प्ले करता है। तो इसके साथ ही हम आगे बढ़ते हैं अपने इन अंतर्राष्ट्रीय सेक्शन पर, जहां पर हम फोकस कर रहे हैं ईरान पर, जहां पर ईरानी Iranian Revolutionary गार्ड्स को, को एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया गया है यूएस ने। आइए देखिए हमारी विशेष चर्चा।
Hello and welcome to NewsClick. The United States is planning to designate the Iranian Revolutionary Guard Corps as a foreign terrorist organization. The IRGC is a group which is part of the Iranian military, which was formed after the 1979 revolution in order to protect the state from a possible coup by the regular military forces which served under the Shah. To talk more about this, we have with us Prashant. So Prashant, firstly, what do you think is the motive behind this move? What is the US and Donald Trump trying to achieve by this?
So like you said, the IRGC was formed immediately after the revolution in Iran, and it's about 125,000 strong. And it's not only a military force, it also runs its own commercial and business establishments also. So on the one hand, there is of course the obvious fact that it's an escalation of the moves against Iran. We saw the two-part uh, withdrawal of uh, the two-part sanctions last year after the US withdrew from the nuclear deal. And this can be seen as one additional step in addition to all the saber rattling that's been happening for some time.
But more important is also to note the fact that by declaring, say, the part of the Iranian security establishment as a terrorist, uh, establishment, terrorist establishment, so to speak, what uh, the US gets, or what Donald Trump as president gets, is the opportunity to declare war on Iran directly without having to go to Congress. Mm. This is because immediately after the September 11 attacks in 2001, uh, the US Congress passed an act which allowed the president to basically declare war on any terrorist or, or what it called terrorist organization without having to go to Congress. Mm. So the president has those extraordinary powers. So in one sense, what this also means is that all these people who have been baying for blood for the past couple of years, we have John, Bol- John Bolton, we have Mike Pence, we have Mike Pompeo, and all these people are very clearly pushing for war for a very long time. It's something even during the first Bush administration, something they tried to push. Mm. And after Donald Trump came to power, all these people have again come back trying to push the same thing. Mm. So we also need to see the uh, risk of uh, this situation actually emerging, because uh, the, both Trump and all his establishment are very, are very clear that Iran is for them a fundamental enemy. And so what this actually does legally is to give the context, to give a pretext for the president to declare war on Iran without having to go to Congress and basically not having to go through all the scrutiny.
इसी के साथ आज की Daily Round-up के एपिसोड में बस इतना ही। इन खबरों को और अन्य खबरों को फॉलो करने के लिए जाइए हमारी वेबसाइट पर www.newsclick.in। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें फेसबुक पे फॉलो करें। देखने के लिए धन्यवाद।